नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे बजट के बारे में। दोस्तों 5 जुलाई को सुबह 11 बजे बजट 2019-20 बजट पेश किया गया। तो बजट किसके द्वारा पेश किया गया? तो हमारे जो वित्त मंत्री हैं nirmala sitharaman, उनके द्वारा बजट पेश किया गया। तो इससे संबंधित जो भी जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे, सभी महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो जल्दी से इन्हें याद कर लेते हैं, सभी को अभी याद कर लो जिससे एग्जाम में कोई क्वेश्चन भी गलत ना हो। दोस्तों ये फोटो आपको दिखाई दे रहा हूँ, ये फोटो में आपको nirmala sitharaman तो फोटो में नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन ये दिखाई दे रहा है पहला जो वित्त मंत्री आता था उसके हाथ में सूटकेस होता था। अब इस परंपरा को चेंज कर दिया गया है। इसमें दोस्तों nirmala sitharaman ने इस बार लाल रंग के कपड़े में पलेट कर बजट को लाया गया। तो ये नई चीज़ इस बार बजट में हुई है। तो पूरा हम देखते हैं। इससे पहले आपको बता दूं कि दोस्तों आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कर दें। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन है, घंटे का निशान है, उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे ऐसे और वीडियो आप तक हम पहुंचाते रहें। दोस्तों जैसे बजट पेश किया गया उससे पहले nirmala sitharaman ने बजट की शुरुआत इस बात से की कि यकीन हो तो कोई भी रास्ता निकलता है, हवा की ओट लेकर भी चिराग जलता है। कि हवा की ओट लेकर भी चिराग जलाया जा सकता है। यह बहुत ही मशहूर शायर हुए थे, उनका शेर था। इसके साथ बजट की शुरुआत की गई। अब जानते हैं बजट 2019-20 के बारे में जो सभी क्वेश्चन है वो देखते हैं। तो ध्यान से देखिए, आपको मैं एक एक क्वेश्चन बताऊंगा और फिर दोस्तों अगले वीडियो में हम इसका क्विज भी करवाएंगे। तो आप हमसे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे उस क्विज में भी आप पता लगा सकेंगे आपको कितना याद हुआ है। तो ये क्वेश्चन है दोस्तों कि इस बार बजट का नाम बदलकर क्या रखा गया है। तो हर बार दोस्तों बजट आता है, तो इस बार क्या नाम, बजट का नाम क्या रखा गया? बही खाता। तो केंद्र सरकार ने 2019-20 का बही खाता पेश किया है। तो ये केंद्र सरकार ने किया है बही खाता पेश, वित्त मंत्री ने। तो बजट का नाम बदलकर क्या रखा गया? बही खाता रखा गया है। दूसरा जो क्वेश्चन था वह है केंद्र सरकार ने बजट पेश करते समय इस बार किस परंपरा को तोड़ा है। जैसा मैंने आपको ऊपर बताया कि केंद्र सरकार ने इस बार जिस परंपरा को तोड़ा है कि वह कि बजट है वह लाल कपड़े में लपेट कर लाया गया। पहले दोस्तों ये बजट सूटकेस में लेकर आते थे। इससे पहले जो वित्त मंत्री थे पीयूष गोयल, उससे पहले जो अरुण जेटली, उन्होंने बजट पेश किया था तो सब सूटकेस में लेकर आते थे। इस बार नया ये हुआ है कि लाल कपड़े में लपेटकर जिस पर अशोक स्तंभ सत्यमेव जयते जिस पर लिखा है वह लगा हुआ है। तो ऊपर फोटो में मैंने आपको दिखाया भी है। नेक्स्ट है केंद्र सरकार के किस विभाग को पीपीपी मॉडल पर निवेश किया जाएगा। तो केंद्र सरकार ने किस विभाग में है तो पीपीपी मॉडल पर देने की घोषणा की है रेलवे को। तो रेलवे में दोस्तों कुछ रेलवे स्टेशन, पिछली सरकार में 18 से ज़्यादा रेलवे स्टेशन केंद्र सरकार ने ठेके पर दे दिए थे, यानी पीपीपी मॉडल पर दे दिए थे। रेलवे का निजीकरण करने का यह प्रयास है और इस बार दोस्तों इस बजट में भी इसकी घोषणा कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बजट 2019-20 कब पेश किया गया? तो ये दोस्तों 5 जुलाई 2019 को बजट 2019-20 है यह पेश किया गया। अगला प्रश्न है, बजट 2019-20 को किसने पेश किया? तो ये दोस्तों nirmala sitharaman ने पेश किया। तो हमारी वित्त मंत्री कौन है? nirmala sitharaman. ये फोटो में आपको nirmala sitharaman दिखाई दे रही हैं। तो बजट से संबंधित और क्वेश्चन देखते हैं। तो बजट पेश वित्त मंत्री करता है, तो भारत की वर्तमान वित्त मंत्री कौन हो गई? nirmala sitharaman हो गई। ये फोटो में आपको हमने ऊपर दिखाया। आगे देखते हैं जो नई चीज़ इस बजट में क्या हुई, तो यह हुई दोस्तों कि बजट 2019-20 में इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने पर सरकार ने इनकम टैक्स में कितनी अतिरिक्त छूट देने का ऐलान किया है। तो इसमें दोस्तों यदि आप 2019-20 में कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदते हैं तो इनकम टैक्स में आपको 1.5 लाख रुपए तक की अतिरिक्त छूट आपको दी जाएगी। तो यदि आप ये दोस्तों सरकार का फैसला इलेक्ट्रिक व्हीकल को बढ़ावा देने के लिए ये फैसला किया गया है। तो इलेक्ट्रिक वाहनों पर भारी छूट वित्त मंत्री ने देने की घोषणा की है। अगला क्वेश्चन है, अगर कोई शख्स लोन लेकर 45 लाख रुपए तक का घर खरीदता है तो उसे इनकम टैक्स में कितने रुपए तक की छूट देने का ऐलान किया गया है? तो कोई मध्यम वर्गीय जो परिवार है उनके लिए यह घोषणा की गई है। तो कोई व्यक्ति 45 लाख रुपए तक का घर खरीदता, लोन लेकर खरीदता है, तो उसमें दोस्तों उसको 1.5 लाख रुपए तक की अतिरिक्त छूट देने की घोषणा की गई है। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा जो होम लोन लेते हैं उन होम लोन में कितनी ब्याज में छूट देने की घोषणा की है वो भी आपको आगे बताऊंगा। तो होम लोन में दोस्तों आपको 45 लाख रुपए तक का घर खरीदते हैं तो आपको 1.5 लाख रुपए तक की छूट मिलेगी। नेक्स्ट है, बैंक खाते से यदि आप एक साल में 1 करोड़ रुपए से ज़्यादा कैश निकालते हैं, कैश विड्रॉवल करवाते हैं, तो उस पर आपको कितना प्रतिशत टैक्स देना होगा? यदि एक साल में आप 1 करोड़ रुपए से अधिक जो भी राशि निकालते हैं तो राशि निकालने पर, कैश में निकालने पर, डिजिटल पेमेंट में इसमें कोई लिंक नहीं है, यदि कैश में निकालते हैं तो दोस्तों निकाली गई जो भी राशि है उस राशि का 2% आपको लेवी देनी होगी। यानी यदि आप 1 करोड़ रुपए निकालते हैं तो आपको 2 लाख रुपए उसका टैक्स भरना होगा। उससे ऊपर जितनी भी राशि होगी उसका 2% आपको टैक्स के रूप में देना होगा। तो बैंक से कैश निकालने पर टैक्स सालाना 1 करोड़ से ज़्यादा कैश निकालने पर 2% टैक्स आपको देना होगा। तो ये नई घोषणा इस बजट में की गई है। अगला प्रश्न है, इनकम टैक्स भरने के लिए पैन कार्ड की अनिवार्यता को खत्म करके किस दस्तावेज को मंजूरी दी है? तो इतने दिन दोस्तों क्या था कि इनकम टैक्स भरने के लिए पैन कार्ड अनिवार्य था। अब जिन लोगों के पास पैन कार्ड नहीं है, वो भी जिनके पास पैन कार्ड है उनको तो पैन कार्ड लगाना जरूरी है, जिनके पैन कार्ड नहीं बना हुआ है वो दोस्तों आधार कार्ड से इनकम टैक्स भर सकते हैं। तो आधार कार्ड से भी आप, आप पैन इनकम टैक्स को भर सकते हैं। तो रिटर्न के लिए आधार या पैन में से कोई एक दस्तावेज आपके लिए ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं आपके पास पैन कार्ड हो तभी आप इनकम टैक्स भर पाएँ। अगला जो क्वेश्चन है वह दोस्तों आयातित किताबों पर कस्टम ड्यूटी कितना प्रतिशत बढ़ी है? तो आयातित किताबों पर जो कस्टम ड्यूटी है वह 5% से बढ़ गई है। दोस्तों जो विदेशों से जो किताब भारत में आती थी फिर उनको बेचा जाता था, अब वह पाँच प्रतिशत महंगी हो जाएंगी। तो जो विदेशों से मंगा कर किताब पढ़ते हैं उनके लिए ये दुखद खबर है। नेक्स्ट है, बजट 2019-20 में पेट्रोल डीजल पर कितने रुपए का अतिरिक्त सेंस लगाया गया है? तो 2019 में पेट्रोल डीजल पर दोस्तों एक लीटर पर एक एक रुपये का, यानी वैसे देखें तो दो प्रतिशत का अतिरिक्त सेंस लगाया गया है। नेक्स्ट है, बजट 2019-20 के अनुसार कितने रुपए तक की आय पर कोई भी टैक्स नहीं देना होगा? तो कितने रुपए यदि आप सालाना कमाते हैं तो उस पर आपको कोई टैक्स नहीं देना होगा। यदि आप पाँच लाख रुपए सालाना कमा रहे हैं तो उस पर आपको दोस्तों किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं देना होगा। यह घोषणा पहले जो फरवरी में बजट आया था उसमें भी की गई थी, तो अब नई सरकार के इस बजट में भी यह घोषणा की गई है, दोबारा यह घोषणा की गई है। नेक्स्ट है, मुद्रा स्कीम के अंतर्गत महिलाओं को कितने रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराने की घोषणा की गई है? तो जय नारी जय नारायणी के साथ ही मुद्रा स्कीम के तहत दोस्तों जो महिलाओं हैं, महिलाओं को एक लाख रुपए तक का उद्योग उद्यम के लिए या उद्योग को खोलने के लिए ऋण देने की घोषणा वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने की है। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत यह ऋण दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो उज्ज्वला योजना है या उजाला योजना है, उज्ज्वला योजना सॉरी उजाला योजना के अंतर्गत कितने एलईडी बल्ब वितरित किए गए हैं? तो पिछले सत्र में दोस्तों कितने एलईडी बल्ब वितरित किए गए हैं? तो ये दोस्तों 35 करोड़ एलईडी बल्ब वितरित किए गए हैं। और इससे दोस्तों कितनी करोड़ रुपए की बचत हुई है? इससे सालाना अट्ठारह हज़ार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए की बचत हुई है। क्योंकि एलईडी बल्ब आप घर में यूज़ करते हैं तो आपको पता होगा कि बिजली बहुत कम खाते हैं, एक आठ या सोलह वाट का होता है। पहले हम बल्ब यूज़ करते थे वो सौ वाट का होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांव को ग्रामीण बाजारों से जोड़ने के लिए वाली सड़कों का निर्माण करने के लिए रोजाना कितने किलोमीटर सड़क बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो सड़क पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है इस बजट में। तो इसमें दोस्तों वित्त मंत्री ने 135 किलोमीटर प्रतिदिन यानी रोजाना सड़क बनाने का टारगेट लक्ष्य रखा गया है, जो गांव में बनाई जाएगी, गांव को शहरों से जोड़ने के लिए या गांव को दूसरे गांवों से जोड़ने के लिए इस प्रकार की सड़कें बनाई जाएगी। तो डेली 135 किलोमीटर रोजाना सड़क बनाने का टारगेट रखा गया है और इस पर दोस्तों अस्सी हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए का खर्चा आएगा, यानी इतना बजट को मंजूरी दी गई है। यह दोस्तों प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत इसको मंजूरी दी गई है। नेक्स्ट देखते हैं, सोना खरीदने पर कस्टम ड्यूटी दस परसेंट से बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया है? यदि आप सोना या चांदी खरीद रहे थे तो सोना खरीदने पर आपको कस्टमर ड्यूटी है वह दोस्तों दस प्रतिशत थी पहले, अब उसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? उसको दोस्तों बढ़ाकर कर दिया गया है बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत, यानी दो पॉइंट पाँच प्रतिशत सोना खरीदने पर कस्टम ड्यूटी बढ़ा दी गई है। तो सोना दोस्तों अब आपको महंगा हो जाएगा, तो सोना चांदी महंगे हो जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, वित्त मंत्री के अनुसार डायरेक्ट टैक्स जो टैक्स भरते थे दो हज़ार तेरह चौदह में छः पॉइंट तीन लाख करोड़ था, उससे बढ़कर दो हज़ार अठारह उन्नीस में कितना हो गया है? तो पहले दो टैक्स पेयर थे, टैक्स भरने वाले थे, वो छः लाख छः पॉइंट तीन आठ लाख करोड़ रुपए देते थे। अब दोस्तों कितना बढ़ गया है अठारह उन्नीस में? तो ये ग्यारह पॉइंट तीन सात लाख करोड़ रुपए बढ़ गया है। तो बहुत ही ज़्यादा लोग टैक्स देने वाले बढ़ गई हैं, जिससे टैक्स की राशि भी बढ़ गई है। नेक्स्ट है, वित्त मंत्री ने होम लोन के ब्याज पर कितने रुपए तक की छूट का ऐलान किया है? तो वित्त मंत्री ने दोस्तों nirmala sitharaman ने होम लोन के ब्याज पर तीन लाख पचास हजार रुपये की छूट का ऐलान किया है। नेक्स्ट देखते हैं, वित्त मंत्री nirmala sitharaman ने प्रधानमंत्री आवास योजना जो ग्रामीण में चलती है, ग्राम, ग्रामीण प्रधानमंत्री आवास योजना के दौरान दूसरे चरण में 2020 से 2021-22 के दौरान कितने, ये ग्रह गलत टाइप हो गया, कितने घरों कितने घरों में आवंटन का लक्ष्य रखा गया है? तो कितने घर आवंटन करने का टारगेट है रखा गया है? तो ये दोस्तों एक पॉइंट पचानवे करोड़ घर, एक करोड़ पचानवे लाख घर आवंटन करने का टारगेट ही रखा गया है प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। नेक्स्ट देखते हैं, सरकार बुनियादी सुविधाओं के लिए कितनी राशि निवेश करेगी? तो सरकार ने दोस्तों बुनियादी सुविधाओं के लिए जो बजट रखा है वह 100 लाख करोड़ रुपए का रखा है। तो 100 लाख करोड़ रुपए सरकार निवेश करने वाली है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीमा क्षेत्र में कितने प्रतिशत एफडीआई लाने की योजना है? तो बीमा क्षेत्र में दोस्तों सरकार की 100% एफडीआई लाने की योजना है और 100% एफडीआई को मंजूरी भी सरकार ने दे दी है। तो देखते हैं दोस्तों, ये एक न्यूज़ देखते हैं, जिंदगी के साथ एलआईसी जो बीमा आप करवाते हैं उसमें बीमा क्षेत्र में फिलहाल एफडीआई की सीमा दोस्तों 49 यानी उनचास प्रतिशत थी। तो nirmala sitharaman ने इसे सौ प्रतिशत तक करने की बात कही है। पिछले कई साल से सरकार ये मांग कर रही थी कि बीमा में 100% विदेशी निवेश की इजाज़त दी जाए। अब दोस्तों दो हज़ार उन्नीस बीस के बजट में इस प्रस्ताव को मंजूरी देने का वादा nirmala sitharaman ने किया है। नेक्स्ट है, दो से पाँच करोड़ आय वालों पर कितने प्रतिशत अतिरिक्त कर लगाने की घोषणा की गई है? तो दो सालाना दो से पाँच करोड़ रुपए कमा रहे हैं, उनकी इनकम है, आय है, तो उन पर दोस्तों जो पहले टैक्स लगता था उससे अतिरिक्त अब तीन प्रतिशत टैक्स लगेगा। तो तीन प्रतिशत अतिरिक्त टैक्स लगाने की घोषणा भी सरकार ने की है। तो अमीर जो लोग हैं उन पर टैक्स ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। इसमें नई बातें क्या क्या हुआ देख लेते हैं। ये मैंने आपको ऊपर बता दिया कि पेन की जगह अब आधार से भी आप इनकम टैक्स भर सकते हैं। दूसरा जो है कि 45 लाख का घर खरीदने पर आपको डेढ़ लाख रुपए के अतिरिक्त टैक्स छूट मिलेगी, ये भी बता दिया। नेक्स्ट है, बैंक अकाउंट से सालाना एक करोड़ से ज़्यादा निकालने पर दो प्रतिशत टी डी एस कटेगा, ये भी आपको बता दिया। अब दो से पाँच करोड़ आय वालों को तीन प्रतिशत अतिरिक्त कर देना होगा, ये भी बता दिया। अब जो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह ये है कि पाँच करोड़ से ज़्यादा आय वालों पर सात प्रतिशत अतिरिक्त चार्ज लगेगा। तो दोस्तों पाँच करोड़ से अधिक आय वाले हैं उन पर कितना प्रतिशत, सात प्रतिशत अधिक अतिरिक्त कर लगाने की घोषणा केंद्र सरकार ने की है। अगला प्रश्न देखते हैं, वित्त मंत्री ने सरकारी बैंकों को कितनी राशि देने की घोषणा की है? तो सरकारी बैंक दोस्तों जो लगातार घाटे में चल रही थी उनको एनपीए की राशि देने के लिए सरकार ने सत्तर हजार करोड़ रुपए सरकारी बैंकों को देने की घोषणा की है। तो पहले दोस्तों कितने राष्ट्रीयकृत बैंक थे, सरकारी बैंक थे? तो टोटल उन्नीस थे। अब सरकार ने उनमें घटाकर आठ करने की योजना बनाई है। तो सरकारी बैंकों की संख्या घटकर कितनी रह जाएगी? आठ सरकारी बैंकें रह जाएंगी। ये दिखाई दे रही हैं आपको सभी सरकारी बैंकें हैं। इनमें से कुछ बैंकों को सरकार निजी हाथों में देना चाहती है, उसके बाद सरकारी बैंकों की जो संख्या है वो मात्र आठ ही रह जाएगी। तो ये दोस्तों था बजट के बारे में जितने भी क्वेश्चन थे सबने हमको आपको करवा दिए। बाकी जो भी जो क्वेश्चन बचे हुए हैं या इस वीडियो में जो क्वेश्चन आए हैं वो सभी आप रट लो, क्यों एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। और इसका क्विज अगले वीडियो में मैं लेकर आऊँगा, जिसमें आप क्विज के माध्यम से अपना एग्जाम दे पाएंगे या अपना निरीक्षण कर पाएंगे कि कितने क्वेश्चन आपको बजट से याद हैं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर दें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो उसके पास जो बेल आइकॉन घंटे का निशान है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद दोस्तों।